आइए जानते हैं आज के कुछ अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। पहले एक नजर आज के हेडलाइंस पर। देश में चारों ओर अन्याय का अंधकार, हम न्याय की रोशनी खोजेंगे, कांग्रेस की जयपुर रैली में बोली सोनिया गांधी। कांग्रेस के घोषणा पत्र में मुस्लिम लीग की छाप, सहारनपुर में पीएम मोदी का भाषण। कांग्रेस ने उम्मीदवारों की एक और लिस्ट जारी की, जानिए किसे कहां से मिला टिकट। रात में रेड करने क्यों गए, एनआईए पर हुआ अटैक तो ममता ने उठाए सवाल। छह लाख में बेबी, 36 घंटे के नवजात को बेचने की तैयारी, सीबीआई ने बेनकाब कर दिया दिल्ली में बच्चों के खरीद फरोख्त का नेटवर्क। रमजान खत्म होने से पहले इजराइल पर जवाबी हमले की तैयारी में ईरान। ताइवान में आए भूकंप से 14 की मौत, 600 लोग अभी भी फंसे। पेट्रोल डीजल की ताजा कीमतें हो गई अपडेट। क्रू की बॉक्स ऑफिस पर पकड़ मजबूत, 50 करोड़ से रह गए इंच दूर। कोहली की टीम में होगा बड़ा फेरबदल, ये हो सकती है बेंगलुरु राजस्थान की प्लेइंग 11। कांग्रेस ने शनिवार को जयपुर के विद्याधर नगर स्टेडियम में न्याय पत्र महासभा का आयोजन किया, जिसमें पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी शामिल हुए। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद सोनिया गांधी ने रैली को संबोधित करते हुए बीजेपी और केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा, वीरों और देशभक्तों के इस महान प्रदेश के प्रतिनिधि के तौर पर इस कार्यक्रम में आपके बीच आकर मुझे अपार गर्व हो रहा है। साथियों, कभी हमारे महान पूर्वजों ने अपने कठिन संघर्ष के बल पर पराधीनता के अंधेरे में देश की स्वाधीनता के सूर्य को खोजा और पाया था। इतने वर्षों बाद वो महान ज्योति कुछ मध्यम पड़ गई है। चारों ओर अन्याय का अंधकार बढ़ा है। हम सभी का संकल्प होना चाहिए कि हम इसके खिलाफ लड़ेंगे और न्याय की रोशनी खोजेंगे। सोनिया गांधी ने बीजेपी पर हमला करते हुए कहा, यह देश कुछ लोगों की जागीर नहीं, देश से बड़ा कोई नहीं हो सकता। अन्याय के खिलाफ हमें एकजुट होना है। लोकतंत्र आज खतरे में है, संविधान बदलने की साजिश हो रही है। युवाओं में बेरोजगारी से निराशा है। बीजेपी के 10 वर्षों के शासनकाल में महंगाई चरम पर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को सहारनपुर में एक चुनावी सभा को संबोधित किया। लोकसभा चुनाव के पहले चरण में 19 अप्रैल को सहारनपुर में मतदान होगा। भाजपा ने पूर्व सांसद राघव लखनपाल को मैदान में उतारा है, जबकि माजिद अली बसपा के उम्मीदवार है।
इमरान मसूद सपा कांग्रेस महागठबंधन के संयुक्त उम्मीदवार के रूप में यहां से चुनावी मैदान में है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राष्ट्रीय लोक दल प्रमुख जयंत चौधरी भी मौजूद रहे। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में कहा, साथियों, 10 वर्ष पहले मैं चुनावी सभा के लिए सहारनपुर आया था, तब मैंने गारंटी दिया था कि देश झुकने नहीं दूंगा। आपके आशीर्वाद से हर परिस्थिति को बदलूंगा, निराशा को आशा में बदलूंगा। आप लोगों में अपने आशीर्वाद में कोई कमी नहीं रख दी और मोदी ने अपने मेहनत में कोई कमी नहीं छोड़ी। तब कांग्रेस सरकार ने भारत की छवि एक भ्रष्ट और कमजोर देश की बनाकर रख दी थी, लेकिन अब आपके वोट की ताकत से पूरी दुनिया में देश का डंका बज रहा है। लोकसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने उम्मीदवारों की एक और लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में गोवा, मध्य प्रदेश और दादर की छह सीटों पर उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया गया है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर सीट से प्रवीण पाठक और मुरैना से सत्यपाल सिंह सिकरवार को टिकट दिया गया है। यह कांग्रेस की ओर से उम्मीदवारों की चौदहवीं लिस्ट है। इससे पहले कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव 2024 के लिए गुरुवार को उम्मीदवारों की तेरहवीं लिस्ट जारी की थी। इस लिस्ट में तीन प्रत्याशियों के नाम घोषित किए गए थे और ये तीनों कैंडिडेट गुजरात के लोकसभा क्षेत्रों सुरेंद्रनगर, जूनागढ़ और बड़ोदरा से उतारे गए थे। पार्टी ने सुरेंद्रनगर से ऋत्विक भाई मकवाना, जूनागढ़ से हीरा भाई जोटवा और बड़ोदरा से जसपाल सिंह पढ़ियार को टिकट दिया है। पश्चिम बंगाल के पूर्व मेदिनीपुर में एनआईए की टीम पर हमला हुआ है। वे भूपनी नगर ब्लास्ट केस के आरोपियों को गिरफ्तार करने गए थे। लंबी खोजबीन के बाद दो मुख्य साजिशकर्ताओं को गिरफ्तार किया गया है। अब जांच टीम पर हमले को लेकर सियासत तेज है। एक तरफ जहां सीएम ममता बनर्जी ने रात की रेड पर सवाल उठाए, तो वहीं कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने जांच टीम पर हमले की निंदा की। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा, उन्होंने आधी रात को छापा क्यों मारा? क्या उनके पास पुलिस की अनुमति थी? उन्होंने कहा, स्थानीय लोगों ने उसी तरह से प्रतिक्रिया दी जिस तरीके से किसी अन्य अजनबी के आधी रात को जाने पर देते हैं। ममता ने कहा, क्या वे चुनाव से ठीक पहले लोगों को गिरफ्तार कर रहे हैं? बीजेपी क्या सोचती है कि वे हर बूथ एजेंट को गिरफ्तार करेंगे? एएनआई को क्या अधिकार है जो वे बीजेपी का समर्थन करने के लिए ये सब कर रहे हैं? उन्होंने इसे गंदी राजनीति करार दिया। दिल्ली के केशवपुरम इलाके में शुक्रवार को उस वक्त सनसनी मच गई जब सीबीआई और पुलिस की टीम एक घर में छापा मारने पहुंची। दो दिनों तक चली रेड के बाद सीबीआई ने मानव तस्करी रैकेट का भांडाफोड़ करते हुए सात से आठ नाम सात से आठ नवजात बच्चों को रेस्क्यू किया। हैरानी की बात यह है कि इसमें एक नवजात की उम्र महज 36 घंटे है, जबकि दूसरे की उम्र 15 दिन है। रेड के दौरान केशवपुरम थाने की पुलिस भी मौके पर मौजूद रही।
इजराइल और हमास की जंग के बीच अमेरिका ने ईरान को लेकर अलर्ट जारी किया है। अमेरिकी अधिकारियों का मानना है कि सीरिया में एम्बेसी अटैक के बाद ईरान जवाबी कार्रवाई कर सकता है। एम्बेसी अटैक में उसके एक टॉप कमांडर की मौत हो गई है। अब यूएन इंटेलिजेंस का मानना है कि रमजान खत्म होने से पहले मिडिल ईस्ट में इजरायली या अमेरिकी ठिकानों को ईरान निशाना बना सकता है। इजराइल ने 1 अप्रैल को सीरिया में ईरान के एम्बेसी पर एफ थर्टी फाइव जेट से बम बरसाए थे। इस हमले में कुद्स फोर्स के एक commander general Mohammad Reza Zahedi की मौत हो गई थी। ताइवान में आए भूकंप ने तबाही मचाई है। अपनों की तलाश जारी है। 600 लोग अभी भी फंसे ताइपे हैं। ताइवान में आए शक्तिशाली भूकंप के तीन दिन बाद शनिवार को भी 600 से अधिक लोग फंसे हुए हैं। ताइवान में बुधवार को आए भूकंप को बीते 25 वर्ष में आया सबसे शक्तिशाली भूकंप माना जा रहा है, जिससे कई इमारतें क्षतिग्रस्त हो गई और कई लोग दूर दराज के इलाकों में फंस गए। इस भूकंप के कारण कम से कम 12 लोगों की मौत हो गई। बचाव कर्मी पत्थरों के नीचे दबे शाकाडांग मार्ग पर दो शवों को निकालने के लिए शनिवार को भारी उपकरण लाने की योजना बना रहे हैं। राष्ट्रीय तेल कंपनियों द्वारा हर रोज पेट्रोल डीजल के कीमतें अपडेट की जाती हैं। आज यानी 6 अप्रैल 2024 के लेटेस्ट अपडेट के मुताबिक पेट्रोल और डीजल के कीमतों में कोई फेरबदल देखने को नहीं मिला है। वहीं अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी है। इंटरनेशनल मार्केट में कच्चे तेल महंगे हो गए हैं। ब्रेंट क्रूड नब्बे दशमलव छियासी डॉलर प्रति बैरल है, जबकि डब्ल्यूटीआई क्रूड छियासी दशमलव तिहत्तर डॉलर प्रति बैरल पर कारोबार कर रहा है। वहीं भारत की बात करें तो सरकारी तेल कंपनियों ने आज 6 अप्रैल 2024 को भी सभी महानगरों में पेट्रोल और डीजल की कीमतें स्थिर ही रखी है। तब्बू, करीना कपूर खान और Kriti Sanon starrer comedy drama Crew box office पर जोरदार कमाई कर रही है। क्रू के ट्रेलर ने ही फिल्म्स के लिए दर्शकों का एक्साइटमेंट लेवल काफी बढ़ा दिया था। वहीं जैसे ही फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज हुई, वैसे ही इसे देखने के लिए दर्शकों की भीड़ उमड़ पड़ी। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दमदार ओपनिंग की और रिलीज के पहले हफ्ते में भी जमकर कमाई कर ली। ये फिल्म रिलीज के सात दिनों में अपनी लागत लगभग निकाल चुकी है। सैकनिल्क के अर्ली ट्रेंड रिपोर्ट के मुताबिक क्रू ने रिलीज के आठवें दिन तीन दशमलव साठ करोड़ की कमाई की है। इसी के साथ क्रू की आठ दिनों की कुल कमाई अब सैंतालीस करोड़ पैंतीस लाख रुपए हो गई है।
इंडियन प्रीमियर लीग 2024 के 19वें मुकाबले में आज 6 अप्रैल को राजस्थान रॉयल्स का सामना रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु से हो रहा है। दोनों टीमों के बीच जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में यह टक्कर हो रही है। आरसीबी फ़िलहाल अंक तालिका में आठवें स्थान पर है, जो उसके खराब प्रदर्शन की बानगी देता है। वहीं रॉयल लगातार तीन जीत के साथ दूसरे स्थान पर है। इस मुकाबले के लिए दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन पर भी निगाहें हैं। आरसीबी की प्लेइंग इलेवन में महिपाल लोमरो को शामिल किया गया है। लोमरो बतौर इंस्पेक्ट प्लेयर अब तक खेल रहे हैं। वहीं अनुज रावत की छुट्टी हो सकती है। अनुज ने पिछले तीन मैचों में सिर्फ़ 25 रन बनाए हैं। RCB English allrounder Will Jacks को खिलाने पर विचार कर सकती है, लेकिन ऐसी स्थिति में उन्हें कैमरन ग्रीन को बाहर करना पड़ेगा।